आगाज हो चुका है। G-20 सम्मेलन के तीसरे सत्र की थीम वन फ्यूचर है और साथ ही G-20 के नेताओं ने राष्ट्रपिता बापू महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि भी दी है इससे पहले। और अभी फिलहाल ताजा जानकारी सामने आ रही है, वन फ्यूचर की थीम पर आधारित है G-20 का तीसरा सत्र शुरू हो चुका है और अभी मंथन चल रहा है। आपको बता दें कि दो घंटे तक मंथन चलेगा। वन फ्यूचर की थीम को लेकर दो घंटे तक साढ़े बारह बजे तक दूसरा सत्र रहेगा और साढ़े बारह बजे के बाद बायलैटरल मीटिंग हेल्ड होंगी राजधानी दिल्ली में। एक देश की दूसरे देश के साथ जो है बायलैटरल मीटिंग्स होंगी। उसके बाद एक एक कर सभी विदेशी मेहमान अपनी सरजमी को रवाना हो जाएंगे। हमारे साथ हमारे पॉलिटिकल एडिटर अमित तिवारी जुड़ चुके हैं। अमित जी, देखिए आज तीसरा सत्र है, वन फ्यूचर थीम रखी गई है। इस सत्र को लेकर किस तरीके से वन फ्यूचर की थीम पर आधारित सत्र को आज आप देखते हैं?
जी देखिए, बसंत की पूरा जी जो कल का सेशन था काफी फ्रूटफुल रहा, न केवल भारत के लिए बल्कि तमाम दुनिया के दूसरे देशों के लिए भी, खासतौर पर G-20 के लिहाज से भी।
जी। हम्म।
और आज का जो दिन है वो सेशन शुरू हो चुका है और वन फ्यूचर को लेकर इसमें बात की जा रही है किस प्रकार से पूरी दुनिया एक सुरक्षित भविष्य की ओर देख रही है, इस तरह की तमाम बातें जो है इसमें शामिल की जाएंगी।
जी। बिल्कुल। हम्म।
और साथ साथ मैं आपको बता दूं कि मेहमानों का जो लौटने का सिलसिला है वो शुरू भी हो गया है।
बिल्कुल।
जो अमेरिकी राष्ट्रपति है जो बाइडन, वे वियतनाम के लिए रवाना हो गए हैं।
हम्म।
आज का दिन जो है वो राजघाट से शुरू हुआ। जो वर्ल्ड लीडर थे वे राजघाट पहुंचे। यहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनका स्वागत किया और खादी की शॉल भेंट कर उनका स्वागत किया। उसके बाद वे भारत मंडपम में पहुंचे और यहीं से ही अब सेशन की शुरुआत जो है वन फ्यूचर की थीम पर शुरू हो गई है।
ठीक है।
और इसमें न केवल दुनिया भर के क्या कुछ आर्थिक मसलों को लेकर सुरक्षा का माहौल किस प्रकार से बनाया जाए और विश्व खाद्यान्न जो एक संकट रहता है उसको लेकर तमाम मुद्दों को लेकर और कैसे सुरक्षित भविष्य जो दुनिया का रखा जाए और G-20 में उस, उसकी नींव किस प्रकार से रखी जाएगी, इन तमाम बातों को लेकर चर्चा होगी।
हम्म।
और साथ साथ जो नई दिल्ली डिक्लेरेशन है उसे भी आज जारी किया जाएगा। जी
ठीक है, बिल्कुल अभिजीत जी, देखिए ये जो सेशन है अब की बार का जो समिट है, अठारहवां समिट, पिछली बार के मुकाबले अगर बात करें तो काफी महत्वपूर्ण रहा है। कल कल में तिहत्तर प्रस्ताव जो हैं वो सर्वसम्मति से मंजूर हुए और उसके बाद अब मुहर भी लग चुकी है। तो एक बहुत बड़े स्तर पर जो सम्मेलन का आगाज हुआ है, बहुत बड़े फैसले भी लिए जा रहे हैं। पिछली बार के मुकाबले बहुत ज्यादा फ्रूटफुल देखते हैं आप इसे, अमित तिवारी।
जी निश्चित रूप से वसंत अगर बात करें तो काफी फ्रूटफुल कल का दिन, जैसे मैंने पहले कहा, काफी फ्रूटफुल रहा और कई जो मील के पत्थर हैं वो स्थापित करने का काम जो है वो भारत ने भारत मंडपम में जब दुनिया भर के जो लीडर्स जुड़े हैं उनके बीच में किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वैश्विक चुनौतियों का मुकाबला किस प्रकार से किया जाए और साथ साथ हालांकि ऐसे ऐसा माना जा रहा था कि रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर शायद चर्चा ना हो, क्योंकि पहले तक यही लग रहा था, लेकिन उसको लेकर भी व्यापक मंथन हुआ है।
जी। हम्म।
हालांकि भू राजनीतिक तौर पर जो मुद्दे होते हैं वो इसमें शामिल नहीं होते, सुरक्षा के मुद्दे नहीं होते, लेकिन कई ऐसे मामले हैं जो सीधे रूप में जुड़े हुए हैं, चाहे परमाणु की हथियारों के इस्तेमाल की बात हो, उनके उनको किस प्रकार से उनकी धमकी की बात हो, इस तरह की तमाम बातें जरूर चर्चा में रही हैं।
हम्म। जी।
और साथ साथ अफ्रीकन यूनियन का शामिल होना स्थायी सदस्य के रूप में, यह एक बड़ी उपलब्धि है।
हम्म।
और सबसे खास बात है बसंत कि इसकी पहल भी भारत ने की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि अफ्रीकन यूनियन को भी स्थायी सदस्य के रूप में शामिल होना चाहिए और इस तरह का प्रस्ताव तो रखा जिसे पास भी कर लिया गया और पचपन देशों का इसमें इससे जुड़ाव है अफ्रीकन यूनियन से।
बिल्कुल।
तो ऐसे में एक बड़ी पहल भारत ने की और कई ऐसे मसले थे, चाहे चाहे वन अर्थ की बात की जाए या वन फैमिली की बात की जाए और अब वन फ्यूचर की बात है, तो ऐसे में जो भारत ने जो बातें रखी थी उसे दुनिया ने भी स्वीकारा है।
हाँ।
और मैं निश्चित रूप से कहता हूं कि G20 का शिखर सम्मेलन न केवल भारत के लिए बल्कि दुनिया के लिए एक नई नींव रखने का काम करेगा। और साथ साथ जो तमाम तरह की बातें हैं, चाहे वो अर्थव्यवस्था को लेकर है, जिस प्रकार का समझौते देखने को मिले वो भी अपने आप में बड़ी बात होगी।
जी।
और और सबसे अहम बात है कि पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन का जो एक जो बड़ा मुद्दा जो इसका G20 का है, तो उसको लेकर भी जिस प्रकार की सहमति मिली है, चाहे पेट्रोल में 20 परसेंट की मीथेन की बात हो या या समझौते दूसरे तरह के जो फ्यूल को लेकर किए गए हैं, उस तरह के ऐसे आपने जैसे जिक्र किया कि करीब सत्तर ऐसे जो समझौते हैं वो हुए हैं, तो ऐसे निश्चित रूप से यह समझौते वैश्विक रूप से प्रभाव डालेंगे, वैश्विक चुनौतियों से निपटने में मदद करेंगे और खासतौर पर G20 देशों की मदद करेंगे और न केवल दू, दूसरे जो दुनिया के तमाम मुल्क हैं उन पर भी इस G20 शिखर सम्मेलन का असर रहने वाला है।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
जी बसंत।
बिल्कुल अमित तिवारी, देखिए बहुत ज्यादा जरूरी भी हो जाता है एक साथ एक मंच पर आना, एक स्तर पर आना और उसके बाद मंथन करना वैश्विक चुनौतियों को लेकर, क्योंकि भविष्य के लिए एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में आपने बताया कि क्लाइमेट कंट्रोल, जलवायु परिवर्तन जिस तरीके से हो रहा है, हमारी आने वाली पीढ़ियों के लिए, मानवता के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती साबित हो सकती है। और एक मंच पर आकर इस तरीके से एकजुट होकर वैश्विक समस्याओं को लेकर चिंतन मनन करना, उसमें चाहे बात फिर वैश्विक अर्थव्यवस्था की हो, बढ़ते क्राइम रेट की हो, साइबर सिक्योरिटीज की हो, जिस तरीके से सोलर एनर्जी को बचाने को लेकर प्रयास हो रहा है, ये तमाम ऐसी समस्याएं हैं अमित तिवारी जो वैश्विक समस्याएं हैं, भविष्य में एक बड़ी चुनौती बन सकते हैं। और आज की थीम भी यही है, देखिए वन फ्यूचर, क्योंकि सभी का एक ही फ्यूचर रहने वाला है, एक धरती पर सब रहते हैं, काफी अहम हो जाती है आज की थीम। अमित तिवारी,
निश्चित रूप से बसंत, आपने सही कहा कि ऊर्जा नवीनीकरण के जिस प्रकार से की बात की जा रही है, किस प्रकार से उस एनर्जी का इस्तेमाल किया जाए और साथ साथ आर्थिक मसलों की बात की जाए, तो जैसे कल का दिन बड़ा फ्रूटफुल रहा।
हम्म जी। हम्म।
मैंने पहले कहा कि भारत और मिडल ईस्ट और यूरोप के बीच जो आर्थिक कॉरिडोर बनाने की बात है, तो यह एक बड़ी पहल है।
हम्म
और साथ साथ जो वन फ्यूचर की बात जो लगातार कर रहे हैं, चाहे वो किस, किस भारत ने एक और भी खासतौर पर बात की है कि इस प्रकार के G20 उपग्रह मिशन भी एक शुरू किया जाए, तो इस तरह की बातें जो रखी गई हैं उनका प्रभाव निश्चित रूप से पड़ेगा।
जी। जी।
और आज का दिन जो अब सेशन जो जिस पर चर्चा चल रही है वो अंतिम सेशन है, उसके बाद अपने अपने देशों की ओर लौट जाएंगे राष्ट्राध्यक्ष।
हम्म।
लेकिन इसी बीच कुछ और भी द्विपक्षीय वार्ताएं होने की उम्मीद है जिनका सीधा प्रभाव भारत की आर्थिक व्यवस्था को लेकर सामरिक दृष्टि से भी उन, हालांकि इस इसमें नहीं है शामिल ऐसे मुद्दे, लेकिन यह द्विपक्षीय वार्ताएं देशों के बीच होंगी, भारत की अन्य देशों के बीच जो राष्ट्राध्यक्ष पहुंचे हैं उनके साथ ऐसी वार्ताएं होंगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
कल भी हुई है, कल भी ऐसी वार्ताएं चली, ब्रिटेन के साथ भी हुई है, अमेरिका के साथ भी हुई है और दूसरे देश भी जो इसमें शामिल हैं उनके साथ भी हुई।
बिल्कुल।
आज भी कुछ कई देशों के साथ इस प्रकार की वार्ताएं आगे बढ़ेंगी, तो निश्चित रूप से भारत को भी फायदा है और दुनिया को भी।
बिल्कुल।
और जिस प्रकार का सेशन है, यह अंतिम सत्र जो चल रहा है वन फ्यूचर को लेकर, इसमें चाहे आपने ऊर्जा नवीनीकरण की बात की, सौर ऊर्जा के किस प्रकार से बेहतरीन इस्तेमाल की बात की, तो ऐसा में पूरे दुनिया के भविष्य को लेकर एक साझा यह मंच है और इसमें जो भी प्रस्ताव पारित किए जाएंगे उनका वैश्विक प्रभाव पड़ेगा।
जी। बिल्कुल। हम्म।
वैश्विक चुनौतियों से निपटने की ताकत जो है वो यह इस प्रकार का जो शिखर सम्मेलन है वो देता है।
ठीक है।
और भारत ने जिस प्रकार से इसका नेतृत्व किया है और भारत में आकर जिस प्रकार से एक खुशनुमा माहौल में पर तमाम अतिथि आए हैं और उनका उनकी तरफ से न केवल उन्होंने भारतीय संस्कृति की झलक देखी, बल्कि वो इस विरासत को संजोकर भी, उसकी यादों को संजोकर भी ले गए हैं।
जी। हम्म।
और साथ साथ जो भारत में जिस प्रकार के प्रस्ताव रखे गए हैं उनको लेकर एक आम सहमति बनना, और रूस यूक्रेन का जैसे मैंने मसले की बात की तो उसका किस प्रकार से, जैसे रूस ने, रूस का हालांकि ज्यादा जिक्र नहीं किया गया, यूक्रेन का ज्यादा नाम लिया गया, लेकिन एक बात और भी है कि रूस ने परमाणु हथियारों के इस्तेमाल की धमकी कहीं ना कहीं दी थी पहले, उसको लेकर भी एक बात उठाई गई है कि न तो केवल न तो परमाणु हथियारों का इस्तेमाल किया जाए और न उसकी धमकी दी जाए।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी। हम्म।
तो इस प्रकार की बातें की गई है ताकि धरती सुरक्षित रहे।
ठीक है।
और यही वन फ्यूचर की थीम है। जैसा आप, हमने वसंत आपके साथ लगातार चर्चा की है, वसुधैव कुटुंबकम की बात की थी और उसी को लेकर यह तीसरी थीम है वन फ्यूचर।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ऐसे में एक बड़ा सेशन है और इस पर देखने वाली बात होगी किस प्रकार से सहमति मिलती है और नई दिल्ली जो लीडर्स जो डिक्लेरेशन है उसको आज जारी किया गया था, जारी किया जाएगा और कल जो है इस पर आम सहमति बन गई थी।
ठीक है,
हालाँकि लग रहा था कुछ मामलों को लेकर असहमत हो कुछ देश, लेकिन चीन और अमेरिका ने भी उस पर सहमति जताई।
चलिए,
तो ऐसे में कहा जा सकता है यह फ्रूटफुल रहेगा और इसका असर जो है वो वैश्विक चुनौतियों से वैश्विक प्रभाव पड़ेगा और वैश्विक चुनौतियों से निपटने की एक नई ताकत जो है वो नई दिल्ली शिखर सम्मेलन से मिलेगी।
हम्म, ठीक है,
जी।
चलिए ठीक है, अमित तिवारी नजर बनाए रखेगा इस समिट पर, जानकारी समय समय पर लेते रहेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया। जानकारी ग्राफिक्स के माध्यम से आपकी टीवी स्क्रीन पर कौन कौन मेहमान उपस्थित है। तो वहीं आपको बता दें कि सेर्गेई लावरोव मेहमान के रूप में उपस्थित है, एंथनी एल्बनीज ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री है, मेहमान है भारत के, और साथ ही एंटोनियो गुटेरेस इसमें गेस्ट के रूप में शामिल हुए हैं। अब्देल फतेह अल सीसी राष्ट्रपति है मिस्र के, और साथ ही कौन कौन मेहमान हैं वो लगातार जानकारी दे रहे हैं आपको। ऋषि सुनक ब्रिटेन के प्रधानमंत्री आज शामिल हो चुके हैं, और साथ ही आपको बता दें कि जॉर्जियो गोलोनी शामिल हुई हैं, इटली के प्रधानमंत्री हैं। बड़े नेता, वैश्विक स्तर के जो नेता हैं वो आज हिस्सा बन रहे हैं G20 summit के वन फ्यूचर थीम पर आधारित इस सत्र के। और इसी के साथ एक और जानकारी दे दे, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन अपने देश वापस लौट चुके हैं। तो वहीं अब वियतनाम के दौरे पर जाएँगे राष्ट्रपति, उसके बाद वहाँ से अमेरिका लौटेंगे। अभी फिलहाल कौन कौन मेहमान है वो जानकारी आपके टीवी स्क्रीन पर है। महाशक्तियों का महाकुंभ राजधानी दिल्ली में चल रहा है और महाकुंभ में महाशक्तियों के बड़े राजनेता, बड़े दिग्गज, वैश्विक स्तर पर अपनी पहचान रखने वाले जो किसी परिचय के मोहताज नहीं, राजधानी दिल्ली में मौजूद हैं। और राजधानी दिल्ली से आज पूरी दुनिया की दिशा तय हो रही है। किस दिशा में दुनिया आगे बढ़ेगी, ये रोड मैप आज राजधानी दिल्ली में तैयार हो रहा है। आने वाले समय में वैश्विक समस्याओं को लेकर किस तरीके से आगे बढ़ना है, उस रोड मैप का ब्लूप्रिंट आज राजधानी दिल्ली में गढ़ा जा रहा है। तो कौन कौन मेहमान है आपके टीवी स्क्रीन पर, जानकारी ग्राफिक्स के साथ। एंथनी अल्बनीज ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं, एंटोनियो गुटेरेस संयुक्त राष्ट्र के महासचिव इसमें मौजूद हैं, अब्दुल फतेह अल सिसी राष्ट्रपति हैं मिस्र के, और साथ ही दक्षिण कोरिया की तरफ से भी जो गेस्ट है आज मेहमान बने। ऋषि सुनक प्रधानमंत्री ब्रिटेन के, बायलैटरल मीटिंग भी हुई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ, माफ कीजिएगा। और अभी फिलहाल ताजा जानकारी सामने आ रही है, अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं अपने वियतनाम दौरे को लेकर रवाना हो चुके हैं। आज के सेशन का हिस्सा अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन नहीं है। ये जानकारी दे रहे हैं आपको शेख हसीना बांग्लादेश के प्रधानमंत्री हैं, सेर्गेई लावरोव विदेश मंत्री रूस, सिरियल रामाफोसा राष्ट्रपति दक्षिण अफ्रीका के, और साथ ही और जानकारी एंटोनियो गुटेरेस संयुक्त राष्ट्र के महासचिव, एंथनी अल्बनीज ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री। ये वो तमाम मेहमान हैं जो आज वैश्विक चुनौतियों को लेकर मंथन करेंगे, अपनी राय देंगे। एक विश्वास में बांधने का प्रयास होगा पूरी दुनिया को G20 के माध्यम से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी कल ये कहते नजर आए कि विश्वास की कमी हो सकती है, लेकिन आपस में सब जब मिलकर आगे बढ़ेंगे तो इससे पार पाया जा सकता है, और वही प्रयास आज रहेगा कि एक दूसरे को कॉन्फिडेंस में लेते हुए सभी मुद्दों पर चर्चा हो। कल की बात करें तो तिहत्तर मुद्दों पर सर्वसम्मति बनी है और ये बेहद ज्यादा खास रहा है। G-20 summit, अठारहवां G20 समिट रहा अब की बार राजधानी दिल्ली में। पिछला समिट इंडोनेशिया में 2022 में जो आयोजित हुआ उसमें केवल चुनिंदा मुद्दे रखे गए थे, केवल 27 मुद्दों पर सहमति बनी थी। और साथ ही आज की बात करें, आज के समय में जब समिट हो रहा है तो तिहत्तर से ज्यादा मुद्दे सहमति अपनी ले चुके हैं।